Information Technology Centre को Subscribe करने के लिए ये वाला बटन दबाएं। वेलकम फ्रेंड्स, मेरे चैनल Information Technology Centre में आपका फिर से स्वागत है। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, वहां इन्वेस्टमेंट के बहुत सारे प्लान हैं जो आपका पैसा बनाएंगे भी और बचाएंगे। आज मैं लाया हूं SBI ATM card, जिसे हम debit card भी कहते हैं, उसकी किसी भी Service को कैसे एक Message से बंद करें या चालू करें उसका वीडियो है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि atm Service को कैसे मोबाइल के एक सिंगल Message से, सिंपल एक Message से हम कैसे चालू बंद कर सकते हैं, पीओएस Service को कैसे बंद कर सकते हैं, चालू कर सकते हैं, e commerce service, domestic usage of ATM card, international usage of ATM card और एनएफसी सर्विसेज जिसे हम कॉन्टैक्टलेस सर्विसेज कहते हैं, उनको कैसे स्टार्ट करें और कैसे बंद करें। एक सिंपल से Message के द्वारा ये Service मैं बताऊंगा आपको, और ATM card एसबीआई का कैसे Block करते हैं उसकी भी जानकारी देने वाला हूं। ये जानकारी वाला वीडियो है। अगर आप पीओएस और ई कॉमर्स के बारे में अधिक जानना चाहते हैं तो मेरे पिछले वीडियो को देखना, उसमें मैंने पीओएस और ई कॉमर्स के बारे में बताया हुआ है। तो चलते हैं वीडियो पर। सबसे पहले देख लेते हैं ये क्या है। Send SMS to nine double two three nine six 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 six, यानी कि फाइव टाइम्स सिक्स। ये नंबर है, इस पर आपको Message भेजना है अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से, तब जाके ये Service आपकी काम करेगी। नंबर नोट कर ले, nine two two three nine six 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 six. ये आपके रजिस्टर्ड मोबाइल से ही काम करेगी और ऑथेंटिक Service है, कोई फेक Service नहीं है, ओरिजिनल Service है, आप विश्वास कर सकते हैं। ये एसबीआई का ऑथेंटिक बता रहा हूं आपको, ठीक है। चार सी या पांच सी का मतलब क्या है? लास्ट फोर या five digit of your debit card. आपका जो debit card है जिसे हम ATM कार्ड कहते हैं, उसके अगर चार सी है तो चार नंबर अंतिम, ध्यान रखना लास्ट चार डिजिट, और पांच सी है तो लास्ट पांच नंबर debit card के। अब देखिए atm की Service को अगर आपको ऑन करना है, मान लीजिए किसी कारण वो वश है, बंद है, atm की Service को ऑन करने के लिए आप क्या Message करेंगे? कैपिटल में, कैपिटल में लिखेंगे आप एस डब्ल्यू ओ एन और फिर स्पेस देंगे, ध्यान देना, फिर स्पेस देंगे, फिर लिखेंगे कैपिटल में atm, फिर स्पेस देना है और इस नंबर पे, इस नंबर पे आपको ये Message भेज देना है। ये व्हाट्सएप का Message नहीं है, जो हमारा सिंपल Message होता है ना, अब तक जो चला आ रहा था सिंपल वाला Message, वो करना है। और ऐसे ही atm की सुविधा को बंद करने के लिए, ध्यान रखना मैं atm Block करने की बात नहीं कर रहा, उसकी केवल Service को बंद करने के लिए कह रहा हूं, आप उसे वापस से स्टार्ट कर सकते हैं जब चाहे।
ठीक है, अगर स्विच ऑफ करना हो atm Service को तो क्या आएगा, एस डब्ल्यू ओ डबल एफ, यानी कि एस डब्ल्यू ऑफ फिर स्पेस फिर atm डैश लास्ट के 4 डिजिट आपके atm कार्ड के नंबर। अगर point of sale POS services आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो S W on space POS space और लास्ट 4 डिजिट atm कार्ड के। और ऐसे ही ऑफ करने के लिए S W O double F space POS space last के 4 डिजिट आपके debit card के। ठीक है, ऐसे ही ई कॉमर्स सर्विसेज के लिए आपको क्या लिखना है, एस डब्ल्यू ओ एन फिर स्पेस लगाना है, फिर ई सी ओ एम ई कॉम लिखना है, फिर स्पेस लगाना है और आपके atm कार्ड के लास्ट 4 डिजिट। और ऐसे ही बंद करने के लिए S W O double F space E com space और atm कार्ड के लास्ट 4 डिजिट। अगर आप अपने atm कार्ड की डोमेस्टिक यूजेस Service बंद करना चाहते हैं, यानी कि आपका atm कार्ड अब भारत में कोई यूज ना कर पाए, तो उसके लिए क्या करेंगे, S W O N space D O M space और लास्ट 4 डिजिट आपके debit card. और ऑफ करने के लिए क्या है, S W O F O double F space D O M last 4 digit debit card के। ये है स्टार्ट करने की है, ये, ये सारे कोड स्टार्ट करने के हैं और ये सारे कोड सर्विसेज को ऑफ करने के लिए है। अगर आप नहीं चाहते कि आपका कोई atm कोई और यूज करे तो उसको भी आप ऑन और ऑफ कर सकते हैं। अगर इंटरनेशनल यूजेस को आप ऑन चाहते हैं कि आप इंटरनेशनल यूज कर पाए अपने atm कार्ड, कार्ड का, तो आप कोड लिखेंगे S W O N space I N T L space last 4 digit आपके debit card के। और अगर आप इंटरनेशनल यूज नहीं करते अपने debit card का तो उसकी Service को बंद करके रखें हमेशा के लिए, S W O double F space I N T L space last 4 digit debit card के। और अगर आप एनएफसी सर्विसेज यूज नहीं करते हैं, एनएफसी क्या होता है, बिना कार्ड को स्वाइप करे पेमेंट कर देना, कॉन्टैक्टलेस पेमेंट कर देना, उसको एनएफसी सर्विसेज कहते हैं। अगर आप वो यूज नहीं करते हैं तो आप इस सर्विसेज को बंद रखें क्योंकि इसमें ऑटो डेबिट हो जाता है पेमेंट। तो ऑन करने के लिए तो है S W O N space N F C space last 5 digit debit card के, और ऑफ करने के लिए है S W O double F space N F C space last 5 digit switch off ये debit card की। तो ये तो होगी केवल Service, ध्यान रखना मैं स्पष्ट कर रहा हूं, ये atm कार्ड को ब्लॉक या स्टार्ट करने की सर्विसेज नहीं है, ये सिंपल सर्विसेज हैं जो हम एसएमएस के थ्रू ऑन और ऑफ कर सकते हैं। जरूरत पड़ने पे आप इसका यूज कर सकते हैं। अब atm कार्ड अगर आपका खो जाए तो उसको कैसे ब्लॉक करते हैं वो देख लीजिए, how to block SBI debit card.
इसके कई तरीके हैं। पहला है वेबसाइट के थ्रू, आप एसबीआई की ऑफिशियल वेबसाइट पे चल जाए और अपना इंटरनेट बैंकिंग ऑन कर लें और इंटरनेट बैंकिंग में नेट बैंकिंग जो सेक्शन है उसमें आप जाना, वहां आपको atm सर्विसेज मिलेंगी, ATM कार्ड सर्विसेज, उसमें ऑप्शन दिया हुआ हुआ। या आप योनो एसबीआई यूज करते हैं तो योनो एसबीआई में भी सर्विसेज में आप जाएंगे तो atm सर्विसेज में आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और अगर आप एसएमएस के थ्रू बंद करना चाहते हैं, अपने कार्ड को एसएमएस के तहत बंद करना चाहते हैं, ब्लॉक, ध्यान रखना सर्विसेज की बात नहीं कर रहा हूं, पूरे के पूरे ATM कार्ड को आप ब्लॉक करना चाहते हैं तो आप क्या करना पड़ेगा, आपको अपने रजिस्टर्ड मोबाइल से BLOCK के ब्लॉक और लास्ट फोर डिजिट, आपके जो ATM कार्ड के लास्ट चार डिजिट है वो यहां लिखने पड़ेंगे। देखिए कैसे लिखेंगे आप, BLOCK फिर स्पेस देंगे और फिर अपने ATM कार्ड के अंतिम चार लेटर लिखेंगे और उसे कहां भेजना है, five six seven six seven six पे आपको ये मैसेज करना है। आपका कार्ड atm का ब्लॉक हो जाएगा, आपको परेशानी नहीं होगी। ये नंबर हमेशा के लिए नोट करके अपने मोबाइल में रख लें, क्योंकि जब अचानक से आपका मोबाइल बंद होगा तो आपको टाइम नहीं मिलेगा बंद करने का, और हो सकता है आपको मेरा वीडियो देखने को मिले नहीं मिले उस वक्त, कहीं पर आप ढूंढते रह जाएंगे कि कहां बताया था सर ने, तो ये अपने मोबाइल में सेव कर लें ऐसे के ऐसे ही ब्लॉक, फिर ATM कार्ड के चार डिजिट लास्ट के, और उसे कहां भेजना है, five six seven six seven six पे, और ये एक सिंपल मैसेज जाएगा। या तीसरा ऑप्शन है, हेल्पलाइन नंबर है, SBI bank provides a dedicated twenty four into seven helpline number that will assist you in blocking the card, जिसमें आपको टोल फ्री सर्विसेज हैं, आप चाहें तो डायल कर सकते हैं eighteen hundred eleven twenty two eleven, ये टोल फ्री नंबर है। इस पे फोन करके आप क्या कर सकते हैं, अपने रजिस्टर्ड मोबाइल से फोन कीजिए और यहाँ उनको अपने ATM कार्ड की जो जानकारी है वो दे दीजिए और उनको ब्लॉक करवा दीजिए। ध्यान रखना, पिन नंबर नहीं बताना है किसी भी लेवल पे, हम ATM कार्ड का पिन नंबर किसी को भी नहीं बताएंगे, भले ही एसबीआई पूछे आपसे, नहीं बताना है, ठीक है। फिर है eighteen hundred four two five three eight double zero, ये भी टोल फ्री है। और एक और नंबर है zero eight zero two six five four bar nine है, फिर जीरो है, ये भी आपका नंबर है, इससे भी आप ब्लॉक कर सकते हैं। सबसे आसान तरीका है मोबाइल की सिंपल एसएमएस सर्विस, इसे आप पाँच सौ रुपए के मोबाइल से भी मैसेज कर सकते हैं और अपने ATM कार्ड को ब्लॉक करा सकते हैं इमरजेंसी में। उम्मीद है ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। जानकारी के बहुत सारे वीडियो मेरे चैनल पर हैं, आपको अगर अच्छा लगे तो चैनल Subscribe जरूर कर लें। चैनल अच्छा लगा हो तो Subscribe जरूर करें। मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण share market, national pension scheme, CCS NPS rules, PPF public provident fund, fixed deposit schemes, gold investment schemes, SBI की स्कीम्स, पोस्ट ऑफिस की स्कीम्स, एमएस एक्सेल की complete master series, computer mobile solutions और बेस्ट इन्वेस्टमेंट प्लान्स की 100% सही और संपूर्ण जानकारी मिलेगी। आप मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, वहां आपको ये सारे निवेश के प्लान दिखेंगे जहां आपका पैसा बनेगा भी और बचेगा भी। आज का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।